नमस्कार दोस्तों, इस डिस्कशन में हम 28 नवंबर 2021 के करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को कवर करेंगे। डिस्कशन की पीडीएफ आप Telegram चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। तो चलो अब आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। उससे पहले लूसेंट जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को हम कवर कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन, यूनेस्को इसका मुख्यालय कहां पर है? तो इसका जो हेडक्वार्टर है यह है फ्रांस की कैपिटल पेरिस में। फर्स्ट क्वेश्चन का बी आंसर सही है, पेरिस इस क्वेश्चन का सही आंसर है। सेकंड क्वेश्चन, सबसे ज्यादा राज्यसभा की सीटें किस राज्य में हैं? तो ये कहां पर है? ये है उत्तर प्रदेश में। एक फैक्ट आप याद रखिएगा कि राज्यसभा और लोकसभा की सबसे ज्यादा जो सीटें हैं ये उत्तर प्रदेश में हैं। राज्यसभा की यहाँ पर 31 सीटें हैं। अब आज की जो करंट अफेयर की क्लास है इसे हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, नवंबर 2021 में भारत के किस राज्य में 3 दिवसीय चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल का उद्घाटन किया गया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? मेघालय। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है मेघालय। अभी हाल ही में 3 दिवसीय चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल इसका उद्घाटन मेघालय के जो मुख्यमंत्री हैं कॉनरेड संगमा, एक तो इन्होंने, और जापान के जो राजदूत हैं भारत में सतोशी सुजुकी, इन दोनों ने मिलकर किया है। मेघालय की जो कैपिटल है शिलोंग, शिलोंग में एक जगह है वर्ड्स लेक, यहाँ पर नाम लिख देता हूं वर्ड्स लेक, यहां पर इसका उद्घाटन किया गया है। ये फैक्ट आप याद रखेगा। तो ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है मेघालय। बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने पर्वत धारा योजना इसको स्टार्ट किया। और एक और आप इंफॉर्मेशन याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश से कि हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में पहली बार मोंक फ्रूट की खेती स्टार्ट की गई, जिसके बीज चाइना से लाए गए थे। छत्तीसगढ़ की बात करें, छत्तीसगढ़ की सरकार ने महतारी दुलार योजना इसको स्टार्ट किया। आसाम की सरकार ने मोइत्री योजना इसको स्टार्ट किया। अब बात हुई है मेघालय की, तो ये देखिए आप, ये है लोकेशन मेघालय की, ये देख रहे हैं आप। इसकी जो बाउंड्री है ये सिर्फ एक राज्य से लगती है, आसाम के साथ, और 3 साइड से ये बांग्लादेश के साथ अपनी इंटरनेशनल बाउंड्री बनाता है। ये देखिए, ये इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन है। शिलोंग कैपिटल है, कॉनरेड संगमा मुख्यमंत्री हैं, सत्यपाल मलिक राज्यपाल हैं। 21 जनवरी 1972 को इसकी फॉर्मेशन हुई थी। 31 जिले हैं, लोकसभा की 2 सीट, राज्यसभा की 1 और विधानसभा की 60 सीटें हैं। शिलोंग में हाईकोर्ट है, जहां के मुख्य न्यायाधीश हैं संजीव बैनर्जी। आसाम के साथ बाउंड्री शेयर होती है। और ये 3 हिल्स काफी बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है, गारो हिल्स, खासी हिल्स और जैंतिया हिल्स। और ये जो अभी आप याद रखिएगा खासी हिल्स है, ये भी रिसेंटली एक एग्जाम में पूछी भी जा चुकी है। तो ये है मेघालय की बेसिक इंफॉर्मेशन।
सेकंड क्वेश्चन, राष्ट्रीय अंगदान दिवस कब मनाया जाता है, यानी नेशनल ऑर्गन डोनेशन डे, ये हर साल कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये हर साल 27 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है 27 नवंबर। इसे फर्स्ट टाइम 2010 में सेलिब्रेट किया गया था। कभी-कभी एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कि फर्स्ट टाइम कब सेलिब्रेट किया गया था, तो इसे 2010 में फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया था। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की। 11 नवंबर को नेशनल एजुकेशन डे ये मनाया जाता है। 16 नवंबर को नेशनल प्रेस डे ये मनाया जाता है। 26 नवंबर को नेशनल मिल्क डे ये मनाया जाता है। तो सेकंड क्वेश्चन का डी आंसर सही है, 27 नवंबर। थर्ड क्वेश्चन, किस राज्य की सरकार स्टेट प्रोजेक्ट लॉन्च करेगी? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है केरल। उद्देश्य अगर देखो सिंपल भाषा में समझें तो एक ही है, टूरिज्म जो एक्टिविटीज है इनको परफॉर्म करना, मतलब इनको बूस्ट करना। स्टेट जो है इसका नाम आप जान लीजिए, इसका पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है sustainable tangible responsible experiential ethnic tourism hubs. फिर से बोलता हूँ, एस से हो जाएगा सस्टेनेबल, टी से हो जाएगा टेंजिबल, आर से रिस्पॉन्सिबल और ई से हो जाएगा एक्सपीरियंशियल, और फिर जो दोबारा ई है इससे हो जाएगा एथनिक और टी से हो जाएगा टूरिज्म हब्स। तो इस क्वेश्चन का ए आंसर सही है केरल। बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, राजस्थान। राजस्थान की सरकार ने चिरंजीवी योजना इसको स्टार्ट किया। भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व ये तमिलनाडु में बनेगा। मध्य प्रदेश सरकार ने अंकुर योजना इसको स्टार्ट किया। अब बात करते हैं केरल के इंपोर्टेंट करंट अफेयर के बारे में। पहला पॉइंट, भारत का पहला ड्रोन फोरेंसिक अनुसंधान केंद्र केरल में खुला है। केरल राज्य ने बच्चों के लिए डिजिटल नशा मुक्ति केंद्र खोलने का निर्णय लिया। थर्ड पॉइंट, खबरों में रहा मानियार बांध केरल राज्य में है। 20 अक्टूबर 2021 को केरल उच्च न्यायालय में 4 नए न्यायाधीशों ने शपथ ली। दो तीन पॉइंट और जान लेते हैं। पांचवा पॉइंट, केरल की सरकार ने स्मार्ट किचन योजना इस, इसको स्टार्ट किया। छठा पॉइंट, केरल की सरकार ने स्नेकपीडिया ऐप इसको लॉन्च किया, ये भी आप याद रखिएगा। और seventh point, silver line project इसकी जो इसको भी केरल राज्य में स्टार्ट किया गया है। अब लोकेशन देखिए आप केरल की, ये है केरल की लोकेशन। आसपास के राज्यों की बात करें, कर्नाटका, तमिलनाडु, दो राज्यों के साथ बाउंड्री इसकी शेयर होती है। ये बेसिक इंफॉर्मेशन है। तिरुवनंतपुरम कैपिटल है, पिनाराई विजयन मुख्यमंत्री हैं, आरिफ मोहम्मद खान राज्यपाल हैं। 1 नवंबर 1956 में फॉर्मेशन हुई थी। 14 जिले हैं, लोकसभा की 20 सीट, राज्यसभा की 9, विधानसभा की 141 सीटें हैं। भारत का मसालों का बगीचा ये केरल राज्य को कहा जाता है। लेक की बात करते हैं, Ashtamudi lake, Periyar lake, Vembanad lake और पेरावूर लेक, चारों लेक केरल में है। नेशनल पार्क की बात करें, Eravikulam national park, Periyar national park, Silent Valley national park, Anamudi Shola national park, Wayanad wildlife sanctuary, Chinnar wildlife sanctuary, Neyyar wildlife sanctuary.
अब कोची में इसकी हाई कोर्ट है, जहां के मुख्य न्यायाधीश हैं एस मणिकुमार। केरल और लक्षद्वीप दोनों की जुरिस्डिक्शन एस इसके कोची हाई कोर्ट के अंतर्गत आती है, जहां के मुख्य न्यायाधीश हैं S Manikumar. Fourth question, Bharat ने किस देश के साथ नवंबर 2021 में विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान में महिलाओं की भागीदारी के लिए मतलब एक वाइजर नामक अपनी तरह का पहला कार्यक्रम शुरू किया है? वाइजर का पूरा नाम है women's involvement in science and engineering research. तो आंसर क्या हो जाएगा? जर्मनी। इस क्वेश्चन का बी आंसर सही है, जर्मनी। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, जैसे नॉर्वे। नॉर्वे की कैपिटल क्या है? नॉर्वे की जो कैपिटल है यह है ओस्लो। ओस्लो नॉर्वे की कैपिटल है। इसकी करेंसी की बात करें तो Norway krone, K R O N E krone, ये आप याद रखेगा। फ्रांस की कैपिटल पेरिस है और इसकी कैपिटल क्या है? फ्रांस की कैपिटल पेरिस है। करेंसी क्या है? करेंसी है यूरो। स्वीडन की अगर हम कैपिटल की बात करें, स्वीडन की जो कैपिटल है यह है स्टॉकहोम। स्टॉकहोम कैपिटल है और इसकी करेंसी की बात करें स्वीडिश क्रोन, ये इसकी करेंसी है Swedish krona, K R O N E krona. अब बात हुई है यहाँ पे जर्मनी की, तो इसकी आप लोकेशन देखिए जर्मनी की कहाँ पर है। यह है जर्मनी, ये यूरोप में है, कैपिटल बर्लिन, करेंसी है यूरो। और यहाँ पे ना ब्लैक फॉरेस्ट भी है जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। ब्लैक फॉरेस्ट ये जर्मनी में है। फिफ्थ क्वेश्चन, नवंबर 2021 में तीन दिवसीय लंबे कार्यक्रम आयुर्वेद पर्व का आभासी उद्घाटन किस स्थान पर हुआ? तो आयुर्वेद पर्व 2021 का उद्घाटन ये हुआ नई दिल्ली में। फिफ्थ क्वेश्चन का ए आंसर सही है, नई दिल्ली इस क्वेश्चन का सही आंसर है। भारत में पहली बार किस राज्य में एक हाइब्रिड ई वोटल ड्रोन को नवंबर 2021 में एक दूरस्थ प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में दवाएं पहुंचाने के लिए तैनात किया गया है? तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है बताइए? आंसर हो जाएगा मेघालय। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? मेघालय। सिक्स्थ क्वेश्चन का मेघालय सही आंसर है। देखो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये आप याद रखेगा। और वेस्ट खासी जो हिल्स डिस्ट्रिक्ट है वहीं पर इसका उद्घाटन किया गया है एक रिमोट प्राइमरी हेल्थ सेंटर में 26 नवंबर 2021 को। बात करें आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश की सरकार ने क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को डेवलप करने के लिए सोल्ट प्रोग्राम स्टार्ट किया। गोवा की सरकार ने पानी बचाओ योजना इसको स्टार्ट किया। पश्चिम बंगाल की सरकार ने स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना इसको स्टार्ट किया। मेघालय के बारे में हम फर्स्ट क्वेश्चन में डिटेल के साथ कवर कर चुके हैं। सेवंथ क्वेश्चन, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी Indian Institute of Technology IIT Roorkee ने 25 नवंबर 2021 को अपने कितने साल पूरे किए?
यहाँ पे आ जाएगा कितने साल पूरे किए, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ पिछहत्तर। सेवंथ क्वेश्चन का डी आंसर सही है, एक सौ पिछहत्तर। एट्थ क्वेश्चन, भारतीय स्टेट बैंक की एक नई आपदा रिपोर्ट के अनुसार उन्नीस सौ के बाद से प्राकृतिक आपदाओं की संख्या में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत इसमें तीसरे स्थान पे है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 26 नवंबर को हर साल संविधान दिवस मनाया जाता है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नवंबर दो हज़ार इक्कीस में जम्मू में जम्मू के मौलाना आजाद स्टेडियम में जम्मू कश्मीर की जिम्नास्टिक एकेडमी का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया है वहां के जो उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा, यानी बी ऑप्शन टेंथ क्वेश्चन का सही आंसर है। ये कल के क्वेश्चन है जो आपसे पूछे गए थे। मैगडेलेना एंडरसन किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी? स्वीडन सही आंसर है। खबरों में नहीं चामुंडी हिल्स किस राज्य में है? ये कर्नाटक में है। किस देश के बल्लेबाज महमूदुल्लाह रियाद ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? बांग्लादेश सही आंसर है। नवंबर दो हज़ार इक्कीस में प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल सुधार के लिए भारत और एशियाई विकास बैंक के बीच कितने लोन पर हस्ताक्षर किए गए थे? तीन सौ मिलियन डॉलर सही आंसर है। अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस का सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता? डेविड टेनेंट सही आंसर है। तेईस और चौबीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को आयोजित भारत और इंडोनेशिया के बीच सैंतीसवें संयुक्त नौसेना अभ्यास का क्या नाम है? कॉर्पोरेट जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये आज के क्वेश्चन है जिनका आंसर आपको comment बॉक्स में बताना है। नवंबर दो हज़ार इक्कीस में नीति आयोग ने देश का पहला बहुआयामी गरीबी सूचकांक एमपीआई जारी किया। सूचकांक के मुताबिक भारत का सबसे गरीब राज्य कौन सा है? राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बावन सौ पचास करोड़ रुपए की तीन सौर ऊर्जा परियोजनाओं की शुरुआत की? तेईस और चौबीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को भारत और इंडोनेशिया के बीच सैंतीसवें संयुक्त नौसेना अभ्यास का क्या नाम है? नवंबर दो हज़ार इक्कीस में भारत, मालदीव और श्रीलंका के ने किस नाम से त्रिपक्षीय सैन्य अभ्यास किया? किस देश के पूर्व राष्ट्रपति चुन हो चुंडू हवन का नवंबर दो हज़ार इक्कीस में निधन हो गया? तो इन छह क्वेश्चनों का आंसर आपको comment बॉक्स में बताना है। फिलहाल इस डिस्कशन को यहीं पर रोकते हैं। Thank you.